बीएससी पार्ट वन के स्टूडेंट्स के लिए पेपर वन में हम UNIT3 पिछले लेक्चर्स में दो तीन में कर रहे थे, उसी को हम कंटिन्यू करेंगे आज ये। और आज जो पार्ट करेंगे वो है differential equation of orbit of a particle under central force field, केंद्रीय बल क्षेत्र के अधीन कण का कक्षीय अवकलन समीकरण। अभी तक ये देखा था कि किस तरह से हम गति के समीकरण बना सकते हैं जब भी कोई कण इस तरह से केंद्रीय बल के अधीन गति करता है और उसमें ऊर्जा के क्या मान होंगे, और उससे हमने फिर पोटेंशियल एनर्जी स्थित ऊर्जा का एक डायग्राम ड्रॉ किया था जो कि हमारे मॉलिक्यूल्स और एटम्स के लिए भी वैलिड होता है। जब भी कोई चीज़ बंधी हुई होती है किसी उससे सिस्टम से, तो वो उस तरह से कर्व प्रोड्यूस होता है। इसके लिए हम जो हमारी त्रिज्यक इक्वेशन थी F R M D square R by D T square minus R D theta by D T square, इसको हम यूज़ करेंगे। और इसके अंदर अब हम जो हमारे कोणीय संवेग का एक फंडामेंटल रिलेशन होता है एम आर स्क्वायर ओमेगा, उस ओमेगा की जगह हम D theta by D T लिखेंगे, तो उससे L is equal to M R square D theta by D T होगा। और इसको हम एक नए फॉर्म में लिखना चाह रहे हैं, इसको हम D by D T of right hand side को थीटा, और इसको हम जो लेफ्ट है एल वाला पार्ट उसको divide by M R square करें, और इसको हम जो वन है उसको हम d theta by d theta कर दें। वैसे वो वन प्राप्त होगा, लेकिन हमारे लिए वो डी बाई डी थीटा और ब्रैकेट में डी थीटा, जैसे ऐसा हमें लग रहा है जैसे कि यदि हम लेफ्ट में अगर ऑपरेट करें उसका अवकलन टी के सापेक्ष, तो हमें एक राइट में क्वांटिटी हो रही है जो कि थीटा से उसको लिंक कर रही है। तो इस केस में यदि हम दोनों साइड से इसको देखें तो ये देखेंगे कि ये जो डी बाई डी टी है ये किसके ऊपर ऑपरेट हो रहा है, थीटा के ऊपर, और राइट में भी जो डी बाई डी थीटा है वो ऑपरेट हो रहा है थीटा पे। तो हमारे लिए ये डी बाई डी टी जो है वो एक संकारक की तरह है। संकारक का काम होता है किसी भी स्थिति के में परिवर्तन करना, स्टेट को बदलना। तो यहाँ पे डी बाई डी टी जो है एक संकारक की तरह ऑपरेट हो रहा, कर रहा है, ऑपरेटर है ये, और इसको हम लिख सकते हैं L upon M R square D by D theta. ये इक्वेशन तीन नंबर बहुत ही यूज़फुल है, जो अब आप आगे देखेंगे कि इससे हम गति के जो समीकरण है, जो हम डिफरेंशियल इक्वेशन बनाना चाहते हैं, वो बहुत ही आसानी से फॉर्म हो जाती है। तो अब हम डी बाई डी टी के को जो संकारक हुआ है उसको अगेन एक अगर डी बाई डी टी पे ऑपरेट करें तो हम क्या प्राप्त करेंगे, L upon M R square d by d t L upon M R square, again वही संकारक लिखना है d by d t equation number चार में। और अब इस इक्वेशन को हमें जो हमारी मूल इक्वेशन है एक नंबर, उसके अंदर d square R by d theta T T d T square में रखना है और d theta by d t में भी इस तरह से रखना है। तो ये इक्वेशन हमारी जो वन है, जो इक्वेशन फोर को यूज़ करते हुए और संकारक के जो इक्वेशन थ्री है उसको यूज़ करते हुए ये बन जाएगी M L upon M R square d by d theta M R L upon M R square d R by d theta minus M R d theta by d T का whole square and F R. इसमें देख लें d square R by d T square को हमने रिप्लेस किया है चार नंबर वाली इक्वेशन से। उसी तरह इसको और फर्दर सॉल्व करें तो एल स्क्वायर अपॉन, क्योंकि एल जो है ये कांस्टेंट होता है, आपको पता है कंजर्वेशन से, तो L square upon M R square ये बाहर निकाल सकते हैं, d by d theta one upon R square d R by d theta minus of L square upon M R cube is equal to F R. और इसको अब हम फर्दर जैसे सॉल्व करें तो minus one upon R square जो है वो d theta d R by d theta के बराबर होता है, तो ये d by d theta one upon R की इक्वेशन से हमारे रेगुलेट हो जाएगा। तो इसको करने के लिए minus one upon R square, तो d by d theta one upon R equation number six में ये हम डिफरेंशियल फॉर्म से निकाल सकते हैं। तो इसको अब अगर हम सब्स्टिट्यूट करते हैं वन अपॉन आर स्क्वायर जो टर्म है इक्वेशन नंबर पाँच में one upon R square d R by d theta, तो ये इक्वेशन बन जाएगी minus of L square upon M R square d square by d theta square one upon R minus of L square upon M R cube is equal to F R. इसको फर्दर सॉल्व करेंगे और L square upon M R square d square by d theta square one upon R plus L square upon M R cube minus of F R. और इसको इक्वेशन सेवन हम इसको और फर्दर सॉल्व करते जाएं तो ये प्राप्त हमें हो जाएगी। हम इसमें वन अपॉन आर स्क्वायर जो है वो आ, हमने इसमें कॉमन कर दिया है, तो इस केस में ये जो L square upon M R square की टर्म थी ये बाहर आ गई और टोटल जो है वो अब हमारी टी से जो टर्म है वो थीटा की अवकलन रूप में फॉर्म हो गई है, d square upon d theta square One upon R plus one upon R is equal to minus of F R. लेकिन ये जो इक्वेशन है, क्योंकि इसके अंदर लेफ्ट में स्क्वायर टर्म आ रहा है सेकंड डिफरेंशियल और राइट में एक रैखिक टर्म है, तो ये हमारे लिए कोई बहुत ही यूज़फुल इक्वेशन नहीं है मैथमेटिकल के लिए। तो गणितीय रूप में इसको हमें व्यक्त करने के लिए, इसको सॉल्व करने के लिए कुछ और ऐसा मैकेनिज़्म चाहिए। तो इसके लिए हम एक नए चर राशि की को यूज़ करेंगे जो कि परिभाषित होगी वन अपॉन are को यू रखने पर। तो इससे ये जो इक्वेशन है ये एक हमारी डिफरेंशियल इक्वेशन बन जाएगी, जिस तरह की आप <coughs> एस एच एम या इस तरह के इक्वेशंस में करते हैं। इसको फर्दर सॉल्व करें तो अब हमारे पास नए कोऑर्डिनेट में, नए वेरिएबल में L square U square upon M D square U by D theta square plus U is equal to minus of F one upon U और d square U by D theta square plus U is equal to minus of F one upon U और U square L square by M. ये इक्वेशन को हम सॉल्व कर सकते हैं यदि अब हमारे पास अगर एफ वन बाई you का फॉर्म इक्वेशन नंबर आठ में पता हो। ये इक्वेशन क्योंकि राइट हैंड साइड में अगर वो फॉर्म हमें पता है तो ये पूरी इक्वेशन को हम यू के फॉर्म में सिंपली एक्सप्रेस कर सकते हैं। इसको आप करके भी देख सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी विद्युत के लिए जो कूलम्ब का बल होता है और ग्रेविटेशन के लिए जिसके अंदर की वन अपॉन are square से बल का जो मान है वो दिया जाता है। तो उससे आप, क्योंकि वन अपॉन are square होता है तो ये you square की टर्म डिपेंडेंस हो गई। अब एक जनरल जो हमें देखना है, क्योंकि ये जितने भी प्लैनेट्स जो ग्रहों की चाल होती है और जो इनकी कक्षीय परिपथ है वो और इलेक्ट्रिसिटी में चार्जेस के लिए, उनके लिए हमें एक जनरल इक्वेशन बनती है जो कि एक कोनिक सेक्शन की होती है। तो कोनिक सेक्शन क्या है, उसके लिए हम एक कण का परिपथ हम आज डिराइव इसमें करेंगे और फिर उसको हम अप्लाई करेंगे हमारे केंद्रीय बलों के अधीन गति के लिए। तो इसको निकालने के लिए अब ये मान लेते हैं कि जैसे आर जो है वो ए कॉस थीटा से एक जनरल फॉर्म है, ये सबके लिए मान्य होती है। जब भी कोई कण इस तरह से गति करता है तो उसमें उसका जो रैखिक कंपोनेंट है वो ए कॉस थीटा रहेगा, ए कोई एक दूरी है। तो यहाँ पे अगर हम हमारे जो नए हमने कोऑर्डिनेट डिफाइन किए थे वेरिएबल वो r is equal to one upon U करें तो चर राशि में तो u हो जाएगा। अब इस फॉर्म में one upon cos theta is sec theta, तो सेक थीटा बाई यू, और इससे हम नए वाले जो राशि है हमारी यू उसके फॉर्म में सेक थीटा को लिख सकते हैं यू ए, और यू को भी अब आप थीटा के सापेक्ष अवकलन करें तो d u by d theta आ जाएगा sec theta tan theta upon A, और d square u by d theta square is equal to sec cube theta plus sec theta tan square theta upon A. तो इक्वेशन एट में इसको आप रखें तो sec cube theta sec theta tan square theta upon A plus sec theta upon A is equal to minus of M A square upon L square sec square theta F R, और इसको हम और व्यक्त करें तो sec cube theta plus sec theta tan square theta plus one upon A is equal to minus of M A square upon L square sec square theta F R. इसको और फर्दर सॉल्व करते जाएं क्योंकि सेक क्यूब थीटा की दो टर्म्स आ जाएगी, one plus tan square theta is sec square theta, तो two sec square cube theta जो है वो M A square upon L square sec square theta F R के बराबर हो जाएगा। और एफ आर को अब हम अलग से फॉर्म कर लें तो ये हमें फोर्स की इक्वेशन इस फॉर्म में दे देगा, minus two L square sec की five theta upon M A cube, लेकिन सेक थीटा जो है वो यू ए के बराबर है। तो यहाँ पे आ, करने के लिए हमें क्या करना है कि इसको यूज़ करना है सेक थीटा को यू ए, तो minus of two L A square U five upon M, और एफ आर को और फर्दर सॉल्व करने पर two L square A square upon M R five. अगर आर के फॉर्म में एक्सप्रेस करना है, दोनों बराबर हैं, नाइन इक्वेशन और उससे पहले वाली इक्वेशन। अब कोनिक की इक्वेशन को निकालने के लिए जो एक सामान्य हम मैथमेटिक्स में भी करते हैं, तो इसके अंदर ये इक्वेशन अगर किस तरह से होगी तो जिसका कि ओरिजिन जो केंद्र है वो किसी एक नाभि पर हो, फोकाई पे, और उसकी हमें उत्केंद्रता अगर पता हो तो हम किस तरह से फाइंड आउट करेंगे। तो उत्केंद्रता को फाइंड आउट करने के लिए एक, एक डिफाइन करते हैं। तो कोनिक सेक्शन क्या है? तो कोनिक सेक्शन है कि ये वक्र, a curve drawn by a point moving in a plane so that its ratio of distance from F and fixed line XY is constant. तो कोई भी एक तल ले लें एक्स वाई और उससे जो लाइन से जो डिस्टेंस बन रहा है उसके केंद्र का, तो अगर तो ऐसा कर्व जिसके अंदर की जो गतिमान कण है उसके लिए वो अगर तल में घूम रहा है तो उसके लिए जो उसका एफ से जो डिस्टेंस है और उस आ, का जो अनुपात है वो यदि फिक्स रहता है रेशियो, तो वो एक कोनिक या शंकव को बताता है। तो इसके अंदर जो डायग्राम देखें तो इसके अंदर ये परिपथ है और ये जो डी है ये इसका नियतांक, नियता कहलाती है, डायरेक्ट्रिक्स। और ये जो उत्केंद्रता है उसको परिभाषित ऐसे ही किया जाता है कि इसका डिस्टेंस एफ ए जो बेसिकली are है और अपॉन ए ई, तो ये दोनों जो हैं ये दूरियां का रेशियो उत्केंद्रता कहलाएगा। अब अगर एफ ओरिजिन है, जैसे पोलर कोऑर्डिनेट्स का लेते हैं, तो हम देखें इस फिगर में एफ बी जो है वो डी से रिप्रेजेंट करें और बी सी जो है वो डी से करें, तो एफ आ, एफ ए जो है क्वांटिटी एफ ए is जो बेसिकली are है, लेकिन एफ बी जो है वो डी है, तो बी सी जो है वो डी हो गया। और इस तरह से हमारे पास ए ई जो है वो D minus R cos theta हो जाएगा। इस फिगर से बहुत आसानी से दोनों पैरेलल लाइंस समानांतर रेखाएं हैं बी सी और एफ से ओरिजिन पे, तो इस प्लेन के, तो तल से लेकर, तो इक्वेशन 10 जो है वो बन जाएगी R upon D minus R cos theta is equal to epsilon, और आर को लिख सकते हैं epsilon one minus cos theta, और इसको ओपन कर लें R plus epsilon R cos theta epsilon D, और आर को लिखेंगे epsilon D upon one plus epsilon cos theta, या वन अपॉन आर कर दें तो वन अपॉन एप्सिलॉन डी और ऊपर one plus epsilon cos theta. अब वन अपॉन एप्सिलॉन डी को एक नया नंबर दे दें, एल या डी कैपिटल से कर दें, तो ये एक बनी सेक्शन। कुछ किस टेक्स्ट में हमें इस तरह से डी या एल मिलता है तो हम इसको एल जनरल फॉर्म में करें जैसे कन्फ्यूजन नहीं हो, तो हमें इक्वेशन ऑफ कोनिक मिल जाएगी कि one upon R L one plus, ये जनरल इक्वेशन होती है किसी भी शंकव के लिए, और इसको फॉल्स करेंगे तो इससे हमें कक्षीय परिपथ ऑर्बिट का पता लगता है कि वो एलिप्स है कि हाइपरबोला है, पति परवलय है, परवलय है, या कि इस तरह के डॉक्यूमेंट।